नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Success Educator के यूट्यूब चैनल पे। आज की इस वीडियो में हम कवर अप करेंगे हमारी क्लास नंबर 23, जिसमें हम POWERPOINT जो कि हमारा एमएस ऑफिस का एक पार्ट है उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। कल एक कमेंट आया था, उन्होंने उनमें बताया था एक स्टूडेंट ने कि आप सर जो है POWERPOINT पे भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आइए। जी हाँ, तो आज जो है हम POWERPOINT पे ही डिस्कस करने वाले हैं और अदर स्टूडेंट जो मुझे सजेशंस दे रहे हैं उनकी सजेशंस भी जो है मैं कवर अप करूंगा आने वाली वीडियोस में। ठीक है, तो हम सारा सिलेबस जो है कंप्लीट करेंगे, आप चिंता मत करिए। काफ़ी टाइम है अभी हमारे पास, JOIT का एग्जामिनेशन को मिनिमम जो है टू टू थ्री मंथ्स अभी लगेंगे। तो हम जो है आने वाले समय में सारा का सारा सिलेबस जो है वन मंथ बिफोर जो है हम एग्जामिनेशन के कंप्लीट कर लेंगे। तो चिंता मत करिए। नए स्टूडेंट जो है Subscribe कर लेना, साइड में आपको बेल आइकन जब देखने को मिलता है उसे बेल जो है घंटी को क्लिक कर लेना। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना, इससे मुझे जो है काफ़ी जो है सपोर्ट और सजेशन जो है आपकी तरफ से मिलता है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं हमारे पहले प्रश्न की ओर। In Microsoft PowerPoint when you were giving your presentation and you need to click a slide. देखो बेसिकली यहाँ पे क्या पूछा गया है, अगर आप POWERPOINT प्रेजेंटेशन चला रहे हो और आपने जो है पीछे पीछे की स्लाइड्स में जाना है, मान लो मैं पीछे की दो स्लाइड पीछे मैं जाना चाहता हूँ तो मैं कैसे जाऊँगा? तो मैं सिंपली क्या करूँगा, राइट क्लिक करूँगा, गो टू स्लाइड करूँगा, सिलेक्ट स्लाइड करूँगा। अदरवाइज़ मुझे जो है कीवर्ड जो है, जो आपके कीज़ होती हैं, ये वाली एक तो ऊपर होती है, एक नीचे होती है, एक राइट होती है, एक लेफ्ट होती है। तो मैं इन की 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 जो है यूज़ करके भी वापस जा सकता हूँ, लेकिन मुझे वन बाय वन जाना पड़ेगा। लेकिन मैं डायरेक्टली अगर जाना चाहता हूँ पर्टिकुलर स्लाइड पे तो मैं राइट क्लिक करूँगा, गो टू स्लाइड करूँगा और सिलेक्ट कर लूँगा उस पर्टिकुलर स्लाइड को जिस पर मैं काम करना चाहता हूँ। In Microsoft PowerPoint two kind of sound effects files that can be added. देखो POWERPOINT में जो है ना आपके दो टाइप के एक साउंड टाइप को आप ऐड कर सकते हो। साउंड इफेक्ट्स फाइल टाइप, यहाँ पे टाइप पूछा गया है, तो फाइल टाइप क्या होता है, जैसे कि मान लो डॉट जे पी जी है, यहाँ पे ये होता है इमेज वाला। हम डॉक्यूमेंट में क्या इस्तेमाल करते थे, डॉट डॉक, ठीक है, ये आपका डॉक्यूमेंट वाला आ गया। डॉट एक्स एल एस जो आपकी एक्सेल फाइल होती थी उसमें इस्तेमाल होता है, ठीक है। और वैसे ही सिमिलर जो है अदर फाइल्स जैसे कि पीएनजी हो गया, ये भी इमेज का फाइल टाइप है। तो फाइल टाइप भी हम कवर करेंगे। बेसिकली यहाँ पे इसका पूछा गया साउंड इफेक्ट का, तो ये होता है डॉट वेव फाइल और डॉट मिड फाइल। तो आपको कभी भी जो है पेपर में देखने को मिले डॉट मिड फाइल या डॉट वेव क्या चीज़ है, तो ये साउंड के फाइल टाइप है। Which file मैंने format can be added to PowerPoint. जो POWERPOINT में जो है इनमें से जो है सभी के सभी जो है आप यूज़ कर सकते हो। गिफ का भी इस्तेमाल कर सकते हो। गिफ जो मेनली आपको एनिमेशन देखने को मिलता है वो होता है। और जो जे पी जी है आपका, जो मैंने आपको बताया कि इमेज फाइल फॉर्मेट है, वेव जो है ये आपका साउंड वाला है, तो ये जो फॉर्मेट है आप ऐड कर सकते हैं।
Which key can be use to view slide show. तो स्लाइड शो का इस्तेमाल अगर आप करना चाहते हैं, तो अगर आप शॉर्टकट की इस्तेमाल करना चाहते हैं तो कौन सा की इस्तेमाल करोगे, तो आप की का इस्तेमाल करोगे एफ फाइव का, ठीक है। एफ फाइव दबाओगे तो सीधा स्लाइड शो आपका चलने लग पड़ेगा। Shortcut to insert new slide in a current presentation. अगर आप प्रेजेंटेशन पे काम कर रहे हो और आपने जो है एक नई स्लाइड को इंसर्ट करना है तो आप कंट्रोल प्लस एम का इस्तेमाल करेंगे, राइट। तो option number B is the correct answer. You can apply motion effects to different objects in the slide. अगर आप स्लाइड में जो है, मान लो मैंने यहाँ पे पिक्चर यूज़ की है, तो मैं इस पर्टिकुलर पिक्चर पे जो है मोशन इफेक्ट्स लाना चाहता हूँ, तो मैं कहाँ पे जाऊँगा, कौन से ऑप्शन पे जाऊँगा, मैं जाऊँगा एनिमेशन स्कीम पे, ठीक है। तो एनिमेशन स्कीम जो आपको ऊपर ही टूल बार में देखने को मिलेगा, वहाँ पे सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पे मैं मोशन इफेक्ट डाल सकता हूँ। In a slide what are the steps to insert a hyperlink. तो हाइपरलिंक का अगर मैं इस्तेमाल यहाँ पे करना चाहता हूँ तो मैं इन दोनों चीज़ों से कर सकता हूँ, कंट्रोल प्लस के से भी और इंसर्ट बटन पे जाके देन हाइपरलिंक पे जाके। तो ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा option number D, both A and B. Which of the following are types of sound file. तो साउंड फाइल मैंने आपको बताया था वेव फाइल और डॉट मिड फाइल। तो यहाँ पे वेव फाइल जो है ऑप्शन में है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C. A file which contains readymade styles that can be used for presentation. देखो रेडीमेड अगर आपको किसी पकी पकाई चीज़ मिल रही है तो उसे हम बोलते हैं टेम्पलेट, ठीक है, टेम्पलेट। अब मैं यहाँ पे एग्जांपल देता हूँ। देखो मान लो ये मुझे बना बनाया चीज़ मिल गई, ये लाइंस मुझे बनी बनाई मिल गई, ये बैकग्राउंड कलर मुझे मिल गया और यहाँ पे बैकग्राउंड कलर मुझे मिल गया, और मैंने क्या किया, मैंने ये खुद जो है top questions for JOIT ये मैंने खुद लिख लिया, ठीक है, और ये मैंने खुद लिख लिया ऊपर। तो ये मैंने जो है कंटेंट खुद से ऐड कर लिया और बाकी के जो बैकग्राउंड में थे ये ऑलरेडी मुझे मिल गए। तो ये क्या हो गया, ये एक टेम्पलेट हो गया, राइट। आई होप आपको ये अंडरस्टैंड हो गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। माइक्रोसॉफ्ट POWERPOINT इज ए, तो POWERPOINT क्या है, POWERPOINT हमारा प्रेजेंटेशन प्रोग्राम है, राइट। स्प्रेडशीट प्रोग्राम कौन था हमारा, एक्सेल था। एक्सेल जो था हमारा स्प्रेडशीट प्रोग्राम था। वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम कौन सा, एम एस वर्ड था हमारा, राइट। डेटाबेस प्रोग्राम जैसे कि हमारा डी बी एम एस या फिर हमारा एम एस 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 जो होता है ये भी डेटाबेस होता है, राइट। तो आई होप आपको अंडरस्टैंड हो गया है। The tool bars that are displayed by default in PowerPoint windows. देखो POWERPOINT अगर आप खोलते हो तो वहाँ पे डिफ़ॉल्ट में आपको कितने टूल बार देखने को मिलेंगे। डिफ़ॉल्ट का मतलब है कि जब आप POWERPOINT प्रेजेंटेशन को खोलोगे तो यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट टूल बार देखने को मिलेंगे। तो उनके नाम क्या है, तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि आपको मेन्यू बार देखने को मिलेगा, स्टैंडर्ड टूल बार देखने को मिलेगा, फॉर्मेटिंग टूल बार देखने को मिलेगा और ड्राइंग टूल बार और स्टेटस टूल बार। तो टोटल कितने हुए, फाइव टूल बार आपको टोटल देखने को मिलेंगे एम एस POWERPOINT में। इन्हें याद रख लेना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
What are lines, curves, free form and scribble? तो ये किसके प्रकार हैं? ये प्रकार हैं आपके कस्टम मोशन पाथ्स के, ठीक है। कई बार जो है हम कस्टम चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे। कस्टम का मतलब होता है कि हम खुद से डिज़ाइन करना चाहते हैं, ओके। तो कस्टम हम खुद से अगर आप कोई मोशन इफेक्ट लाना चाहते हैं तो आप इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। Which command brings you to first slide of presentation? Very important question. अगर आपने प्रेजेंटेशन इस्तेमाल कर रहे हैं और आपने पहली स्लाइड पे जो है मूव ऑन करना है तो आप इनमें से कौन सा शॉर्टकट की का इस्तेमाल करेंगे? तो आप जो है इस्तेमाल करेंगे कंट्रोल प्लस होम का। इससे जो है आप डायरेक्टली फर्स्ट स्लाइड पे जा सकते हैं एम एस POWERPOINT की। नेक्स्ट चलते हैं, from which one, from which menu you can access picture, text box, chart etcetera. तो पिक्चर, टेक्स्ट बॉक्स और चार्ट अगर आपने ऐड करनी है अपनी प्रेजेंटेशन फाइल में तो आप सबसे पहले जाओगे इंसर्ट पे, ठीक है। इंसर्ट पे जाके जो है आपको ये डिफरेंट प्रकार के जो है आपके पास ऑप्शन होंगे। पिक्चर को भी ऐड कर सकते हैं, टेक्स्ट को अगर आप डालना चाहते हैं वो ऐड कर सकते हैं, चार्ट्स को ऐड कर सकते हैं और वेरियस अदर थिंग्स जो है क्लिप आर्ट जो है आप वो भी यूज़ कर सकते हैं इसके through. Which tab is not available on the left panel of when you open a presentation? जब आप प्रेजेंटेशन को खोलते हो तो आपको लेफ्ट पैनल पे जो है इनमें से ऑप्शन देखने को मिलेंगे, लेकिन एक ऑप्शन आपको यहाँ पे नहीं देखने को मिलेगा, वो है आपका नोट्स का। आपको आउटलाइन जो है ऑप्शन देखने को मिलेगा, स्लाइड्स का भी ऑप्शन देखने को मिलेगा, लेकिन नोट्स का ऑप्शन यहाँ पे नहीं होता, इसलिए C is the correct answer. In slide layout panel how many layouts are available for the text layout? अब टेक्स्ट लेआउट अगर हमने ऐड करने हैं तो हम सबसे पहले जाएंगे स्लाइड लेआउट पे, ठीक है। स्लाइड लेआउट पे जाके जो है आपको यहाँ पे टोटल चार ऑप्शन मिलेंगे, तो राइट आंसर हो जाएगा फोर, ठीक है। फोर ऑप्शन मिलेंगे आपको टेक्स्ट लेआउट ऐड करने के। In Microsoft PowerPoint to add a header, footer on your handout you can use. अगर आपने हेडर और फुटर जो है इस्तेमाल करना है, इंसर्ट करना है, तो आप जो है the hand out master के पास जाएंगे, तो यहाँ पे ये ऑप्शन पे आप क्लिक कर, करना चाहेंगे, उसके बाद ही जो है आपको ये ऑप्शन इस्तेमाल करने होंगे। Which of the following is not one of the PowerPoint view? PowerPoint view जो है व्यू टाइप, जैसे कि स्लाइड शो हो गया, ये ठीक है, ये व्यू टाइप होते हैं, slide view, slide show view, presentation view. लेकिन आउटलाइन व्यू जो है कोई भी ऐसी इस प्रकार का व्यू नहीं होता, इसलिए आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। स्लाइड शो व्यू होता है, स्लाइड व्यू होता है, प्रेजेंटेशन व्यू होता है। What is the term used when you press and hold the left mouse key and move the, uh, mouse around the slide? देखो यहाँ पे क्या बोला गया है, अगर आप जो है अपने माउस का, अपने माउस का जो है लेफ्ट वाला हिस्सा, ठीक है, लेफ्ट इसको क्लिक करके रखोगे और उसे मूव करोगे, फिर क्लिक करके रखोगे और माउस को मूव करोगे तो उसे हम बोलते हैं ड्रैगिंग, ठीक है। आपको मालूम है ड्रैगिंग कैसे करते हैं। मान लो एक विंडो मैंने यहाँ पे खोली है, एक विंडो मैंने यहाँ पे खोल ली, अ, लैपटॉप में या कंप्यूटर में, एम एस, अ, जो आपकी, अ, विंडोज़ होती हैं, तो एक टैब यहाँ पे खोल लिया, एक यहाँ पे खोल लिया। अब मैं डायरेक्टली क्या कर सकता हूँ, यहाँ तो मैं कॉपी पेस्ट करूँ, अगर मैंने जो है यहाँ पे डेटा जो है यहाँ का डेटा जो है यहाँ पे लाना है, ठीक है। यहाँ का डेटा है जो है मुझे यहाँ पे लाना है, तो मैं यहाँ तो कट कॉपी पेस्ट कर सकता हूँ सिंपली, या फिर मैं जो है क्या करूँगा, ड्रैग एंड ड्रॉप कर दूँगा, ठीक है। सिंपली मैं राइट क्लिक, जो आपका लेफ्ट क्लिक होगा माउस का, उसको दबा के रखूँगा और मैं सीधा यहाँ से लेके जाऊँगा, यहाँ पे छोड़ दूँगा उसे, तो ये जो फाइल जो है मेरी इस फोल्डर में चली जाएगी। आई होप आपको समझ आ गया। जो लोग कंप्यूटर का इस्तेमाल करते हैं उन्हें ये मालूम होगी। In Microsoft PowerPoint following allows to select more one slide in a presentation. अगर आप माइक्रोसॉफ्ट POWERPOINT पे काम कर रहे हैं और आपको एक और स्लाइड को जो है जो इस्तेमाल करना है, जो है एंटर करवाना है, तो आप क्या करोगे? अगर आपको जो है मेरे पास ये तीन स्लाइड्स हैं, ठीक है, अब मुझे जो है इन जो है सेलेक्ट करना है इन स्लाइड्स को, तो मैं क्या करूँगा, मैं कंट्रोल पहले शिफ्ट पे क्लिक करूँगा, फिर जो है ईच स्लाइड पे जो है मैं क्लिक करता जाऊँगा, तो मेरी जो है जिस स्लाइड पे मैं क्लिक करता जाऊँगा वो स्लाइड जो है मेरी सेलेक्ट होती जाएगी, ठीक है। यहाँ पे बेसिकली पूछा गया था कि आप वन मोर देन वन जो अगर स्लाइड को जो है आप सेलेक्ट करना चाहते हो तो आप क्या करोगे, आपको शिफ्ट की दबा के रखनी है, साथ में जो है आपको लेफ़्ट वाला जो माउस का होता है लेफ़्ट की, ठीक है, उसे जो है क्लिक करते जाना है, तो वो जिस पे भी आप क्लिक करोगे तो आपका वो सेलेक्ट होता जाएगा स्लाइड, ठीक है। To open the existing presentation press, देखो आप अगर आपने ऑलरेडी कोई प्रेजेंटेशन बना दी है तो आप उसे अगर आप खोलना चाहते हो तो आप शॉर्टकट किसका इस्तेमाल कर सकते हो, कंट्रोल प्लस ओ, ठीक है। ओ का मतलब ही होता है open. How can we stop a slide show, तो स्लाइड शो को रोकने के लिए हम कौन सा जो है की का इस्तेमाल कर सकते हैं, प्रेस जो है हम एस्केप की को जो है प्रेस करेंगे, उसके बाद जो है हमारा स्लाइड शो जो चल रहा होगा वो एंड हो जाएगा। You can create a new presentation by completing all of the following. तो आप जो है क्रिएट कर सकते हैं नई प्रेजेंटेशन को, ठीक है, by completing all of the following except one. इनमें से सभी स्टेप्स से जो है आप एक नई डॉक्यूमेंट को क्रिएट कर सकते हैं प्रेजेंटेशन की, लेकिन एक ऐसी जो है यहाँ पे ऑप्शन है जिससे आप नहीं कर सकते, वो है आपका क्लिक फाइल ओपन, ठीक है। आप कंट्रोल प्लस एन दबाओगे, नया टैब खुल जाएगा, वहाँ पे आप बना सकते हो। आप फाइल पे जाके न्यू पे क्लिक करेंगे, वैसे भी आप कर सकते हो। आप न्यू बटन जो है आप स्टैंडर्ड टूल बार पे उस पर क्लिक करोगे तो आप वहाँ से भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन क्लिक ओपन फाइल जो है यहाँ से नहीं कर सकते। If you select first second slide and then click on the new slide button of the tool bar, तब क्या होगा? देखो अब आपने जो है पहली स्लाइड को जो है सेलेक्ट कर लिया, सेकंड को सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट कैसे किया था मैंने बताया था आपको, शिफ्ट की दबा के रखनी है, प्लस आपको उस पर्टिकुलर स्लाइड पे क्लिक करना है। दो स्लाइड को मैंने क्लिक कर लिया। अब तीसरी स्लाइड को मैंने, अगर आप न्यू स्लाइड पे ऑप्शन पे जाएंगे तो आपकी तीसरी स्लाइड वहाँ पे ऐड हो जाएगी, ठीक है। A new slide inserted as the third slide, तो तीसरी स्लाइड जो है वहाँ पे आपकी इंसर्ट हो जाएगी दो के ऊपर में, ठीक है। यहाँ पे पहली थी, दूसरी थी, यहाँ पे तीसरी स्लाइड नहीं आ जाएगी। ओके, लास्ट क्वेश्चन है, which view in PowerPoint can be use to enter speaker comments. तो कमेंट्स को अगर आपने ऐड करना है तो आप सिंपली नॉर्मल जो है यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा, वहाँ पे आप क्लिक करेंगे, वहाँ पे आपको एंटर स्पीकर जो स्पीकर कमेंट्स का जो है ऑप्शन मिल जाता है। स्पीकर कमेंट्स क्या होते हैं, कैसे होते हैं, मान लो एस इस तरह बॉक्स होता है, ठीक है, जैसे कि आप बोल रहे होते हैं, जैसे कार्टून में भी देखते होंगे कैसे आता है वहाँ पे, तो इस तरह से जो है आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये था आज का हमारा POWERPOINT का प्रेजेंटेशन का लेक्चर, और इस पे भी जो है दो वीडियोस और आएंगी ताकि हम कंप्लीटली इसे कवर अप कर पाएँ। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।